तो देखिए सबसे पहले हम सबको बताएं कि हमारे पास वेस्लिम रेंज है, वेस्लिम कैप्सूल, वेस्लिम टी, वेस्लिम शेक, राइट, जो आपके मेजर प्रोडक्ट है, जो आपके मेन प्रोडक्ट है। मतलब अगर पद्मावत बनानी है तो दीपिका पादुकोण, रणवीर सिंह और शाहिद कपूर को तो लेना ही है, तो ये तीन प्रोडक्ट हैं, इसमें पिक्चर आपकी बन जाएगी,
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
राइट। तो इनके बिना तो काम नहीं चलेगा। तो वेस्लिम शेक, वेस्लिम टी, वेस्लिम कैप्सूल, ये तो तीन मेजर प्रोडक्ट है, ये तो लेने ही लेने, इसके अलावा इसके साथ तो बात ही शुरू होगी, ठीक है। लेकिन वहां पे मैं बाद में पहुंचूंगी, पहले मैं कुछ सपोर्टिंग प्रोडक्ट भी आपको बता रही हूं जो कि आप दे सकते हैं या आप ऐड कर सकते हैं, वो आप देखिए कि आपको कैसे करने हैं। तो कंफ्यूज मत होना कि मैम ने इतने सारे प्रोडक्ट बता दिए। मैं जब एक टॉपिक करती हूँ तो मैं कोशिश करती हूँ कि सारी चीजें आपको समझा दूं ताकि बाद में आपको प्रॉब्लम ना आए। सबसे पहला प्रोडक्ट लिखिए सी बकथॉर्न, इसको लिखिए सपोर्टिंग प्रोडक्ट। सपोर्टिंग मतलब आपको सपोर्ट करेगा, राइट। मेन प्रोडक्ट नहीं है ये, बट सपोर्टिंग प्रोडक्ट है, ठीक है। उसके बाद आप हैश डालिए और लिखिए अगर किसी को थायराइड है, थायराइड में आपको जरूर देना है, थायराइड में आपको जरूर दे, मतलब किसी को वेट लॉस भी करना और किसी को थायराइड भी है तो आपका मेजर प्रोडक्ट है ये, आपको जरूर देना है। पीसीओडी में आपको जरूर देना है, लिखिए थायराइड में आपको जरूर देना है, लिखिए पीसीओडी में आपको जरूर देना है, राइट, परफेक्ट। तो सी बकथॉर्न के बारे में मैंने अपनी ऑलमोस्ट हर ट्रेनिंग में बात की है आप लोगों के साथ। सी बकथॉर्न एक, एक लेह बेरी है, एक वंडर बेरी जिसको बोलते हैं, ये आपकी बॉडी के अंदर ऊर्जा बनाती है, एनर्जी जनरेट करती है, राइट। तो देखिए आपका वजन कब बढ़ता है? जब आपका खाना एनर्जी में कन्वर्ट नहीं होता। आपका खाना किस में कन्वर्ट होता है? फैट में कन्वर्ट होता है। अब पहले क्या होता था, पहले आप खेतों में काम करते थे, पहले आप बहुत चलते फिरते थे, पहले आप खेत में दो रोटी खाते थे, दो तीन रोटी, और उसके बाद पंद्रह मिनट आधा घंटा रेस्ट करते थे और फिर अपना हल जोतने चले जाते थे, अपना काम करने चले जाते थे, अपना चलने फिरने चले जाते थे। अब क्या है, अब आप चार रोटी खाते हो और बैठकर लैपटॉप के ऊपर काम करने लग जाते हो। उससे क्या बदलाव आता है कि आपकी बॉडी के अंदर जो खाना है वो फैट में कन्वर्ट होने की बजाय, सॉरी एनर्जी में कन्वर्ट होने की बजाय फैट में कन्वर्ट होने लगता है, राइट।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
आया कह रही है मैम मैं बहुत अच्छा खाना खाती हूँ, आप मेरे से खाने में बहस ही मत करो, राइट। मेरे, मेरा ब्रेकफास्ट इतना हेल्दी होता है, मेरा लंच इतना परफेक्ट होता है, मेरा डिनर इतना हेल्दी होता है कि मैं आपको बता ही नहीं सकती। मेरे से जित, मेरे जितना हेल्दी खाना खाने वाला कोई है ही नहीं।
परफेक्ट। बट अगर आप वो हेल्दी खाकर भी इनएक्टिव हो, लैपटॉप के सामने ही बैठे हो, तो आप कुछ भी खाओ, जब तक आपका खाना एनर्जी में कन्वर्ट हो ही नहीं रहा, फैट में कन्वर्ट हो रहा है, तो हेल्दी खाने का भी कोई फायदा नहीं है, राइट? Always remember this. तो आपके लिए खाने को ऊर्जा में बनाना, एक्टिविटी में इंक्रीज करना, बॉडी में एक्टिवनेस बढ़ाना बहुत ज्यादा जरूरी है। और आप सबको पता है कि उसके लिए कौन सा प्रोडक्ट है, sea buckthorn, right? Sea buckthorn आपको वो सारे बायोएक्टिव कंपाउंड्स देता है जो कि आपकी बॉडी में ऊर्जा बनाने में, एनर्जी बनाने में आपकी मदद करते हैं। वेट लॉस के लिए क्या चाहिए? वेट लॉस के लिए चाहिए बॉडी में एनर्जी ताकि आप एक्टिव रह सकें, बॉडी में स्टेमिना ताकि आप काम कर सकें, एक्सरसाइज कर सकें, बॉडी को हेल्दी रख सकें, regular day to day activity कर सकें, राइट? आपकी शुगर कंट्रोल रहनी चाहिए, आपको डाइजेस्टिव इश्यूज नहीं होने चाहिए, गैस्ट्रिक प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, और वो सारा काम आपके लिए सी बकथॉर्न कर रहा है। कितना कैप्सूल्स? एक कैप्सूल दिन में दो बार आफ्टर मील्स, खाना खाने के बाद। छोटी सी टिप, दूसरी चीज लिखिए, जब भी आप किसी को वेट लॉस के लिए बोलेंगे, उसे बोलेंगे खाने के टाइम पर पानी नहीं पीना है, no water during the meals, right? जब आप खाना खाते ही, अब बहुत लोग आपने देखे होंगे, यहाँ पे सौ लोग बैठे हैं, मैं गारंटी देती हूँ, मुझे बताइएगा चैट बॉक्स में कि कौन करता है ये। आ, खाना खाते टाइम पे आपके पास पानी का एक ग्लास पड़ा होता है, आप एक या डेढ़ रोटी खाते हो और उसके बाद आपको भूख लगती है, सॉरी प्यास लगती है, और आप एक गिलास डेढ़ गिलास पानी पी लेते हो, राइट? मेरे को चैट बॉक्स में जरूर बताना कौन ऐसा करता है जो खाने के बीच में पानी पीता है काफी सारा, ठीक है? तो जब आप खाना खा रहे हो आपकी बॉडी में हीट बन रही है, आप इसको समझिए थोड़ा सा, क्योंकि हर चीज सिर्फ सप्लीमेंट नहीं होती, आपकी बॉडी भी बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट? तो जब आपने खाना खाया, मान लो कि आ, किसी ने भी खाना खाया, मैंने अभी खाना खाया, तो मेरी बॉडी में खाने को डाइजेस्ट करने के लिए क्या बनी? हीट, जिससे आपको क्या लगने लगी? प्यास। पर अगर आपने उस वक्त उठाकर एक गिलास पानी पी लिया तो आपने बॉडी की हीट को क्या कर दिया? बंद, ठीक है? ये तो बिल्कुल ऐसा ही हो गया कि रोटी सेक रहे थे और गैस में पानी डाल दिया, अब रोटी सिकी ही नहीं, राइट? रोटी बनी नहीं, अब खाना पच रहा था, पानी पी के पूरी हीट बंद कर दी, उससे क्या होगा? इनडाइजेशन, खाना या तो डाइजेस्ट नहीं होगा, एक्सक्रीटरी मैटर्स के थ्रू बॉडी में से बाहर निकल जाएगा, या तो खाना फैट में कन्वर्ट होकर स्टोर हो जाए। तो नो वाटर, ये छोटे छोटे टिप्स हैं।
इससे क्या होगा ना, आपको भी लोगों के साथ कॉन्फिडेंस बिल्ड करने में मदद मिलेगी, राइट, और लोगों को भी रिजल्ट अच्छे मिल जाएंगे। तो खाने के टाइम पर नो वाटर, आप उनको बोलिए कि अगर आपको बहुत ज्यादा पानी पीने की आदत है और आप नहीं छोड़ सकते, गरम गरम पानी, मतलब थोड़ा ऐसे ल्यूक वार्म वाटर, गरम पानी आप अपने पास रख सकते हैं, हल्का ल्यूक वार्म वाटर, और घूट घूट करके पी सकते हैं, सिप सिप करके पी सकते हैं, राइट। लेकिन बहुत ज्यादा पानी आपको नहीं पीना है। हमेशा पानी खाने के 40 मिनट के बाद पीना चाहिए, राइट, खाने के 40 मिनट के बाद पीना चाहिए। अब कुछ लोगों की क्वेरी है कि मैम आप बोलते हो क्रिल खाने के बाद खाओ, कॉम्बायोटिक्स जस्ट खाने के बाद खाओ, तो मैं कैसे खाऊं? भाई एक कैप्सूल रखो, एक घूंट या दो घूंट के अंदर वो कैप्सूल को ले लो, राइट, ज्यादा पानी नहीं पीना है उस टाइम पर। डन, परफेक्ट। तो ये एक छोटा सा टिप हो गया, प्रोडक्ट हो गया पहला। थायराइड है, पीसीओडी है, जरूर देना है, अदरवाइज ये आपका सपोर्टिंग प्रोडक्ट है। आप इसको देखिए सामने वाले का लाइफस्टाइल कैसे है। कोई आके कह रहा है कि सर मेरा तो पूरा दिन ऑफिस में ऐसे ही लैपटॉप के सामने निकलता है, या मैं तो फील्ड की जॉब पे कर जाता हूँ, मेरे तो ट्रैवलिंग में सुबह से लेकर शाम तक बैठे रहने का काम है। कोई पायलट है, आपको बोल रहा है कि मैं तो यहाँ से प्लेन उड़ा के जाता हूँ और वहां पे होटल के अंदर जाकर रेस्ट करता हूँ और वापस आता हूँ, तो उनके लिए आपको सी बकथॉर्न देना पड़ेगा, राइट। आपको सामने वाले की बात सुन के, देखिए वहां तक पहुंचिए कि सामने वाले की बात सुन के प्रोडक्ट रिलेट होने लगे। अगला प्रोडक्ट हमारे पास है कॉम्बायोटिक्स। ये मैंने प्रोडक्ट आपको हर जगह बताया। कॉम्बायोटिक्स लिखिए, सपोर्टिंग प्रोडक्ट, सपोर्ट करता है, सपोर्टिंग है ये, राइट। मैंने ऑलरेडी आपको बताया कि अगर किसी का विटामिन डी कम है तो आप उसका वेट लॉस नहीं कर पाएंगे, रिजल्ट नहीं दे पाएंगे, राइट। तो कॉम्बायोटिक्स क्या करता है, आपको मल्टीविटामिन मल्टी मिनरल देता है। ये आप सब लोगों को मैंने ऑलरेडी बताया। आप में से कुछ लोगों ने हो सकता है कॉम्बायोटिक्स की पैकेट को, डब्बी को लिया भी होगा, नहीं लिया है तो एक बार लेके देखिए, आपको दिखेगा कि उसमें 50% विटामिन डी है, दो कैप्सूल खाने से 100% पूरा हो जाता है। तो मल्टीविटामिन मल्टी मिनरल प्रोडक्ट है। लेकिन यहां पर हम कॉम्बायोटिक्स क्यों ले रहे हैं? गट health को अच्छा करने के लिए। भाई खाना जो खा रहे हो, मैंने अभी आपको क्या बोला, चाहे ब्रोकली खाओ, चाहे बेरीज खाओ, चाहे कुछ भी खाओ, राइट, लेकिन वो पेट में जाके डाइजेस्ट होना चाहिए। अगर डाइजेस्ट ही नहीं हो रहा तो छोले भटूरे और ब्रोकली एक ही है, राइट? अगर वो डाइजेस्ट नहीं हो रहे then there is no point, whatever you are eating it's a waste, ठीक है ना। तो आपका पेट जो है वो हेल्दी होना चाहिए और उसमें आपके गट बैक्टीरिया सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप अपने गट बैक्टीरिया को ठीक नहीं कर पा रहे हैं तो वेट लॉस आपके लिए एक डिफिकल्ट जर्नी है, वो नहीं कर पाओगे आप, राइट। इवन वेट लॉस क्या, कोई भी बीमारी को ठीक करना आपके लिए एक डिफिकल्ट जर्नी रहेगा, चाहे वो कैंसर है, चाहे वो ब्रेन health है, चाहे वो थायराइड है, चाहे वो पीसीओडी है, चाहे वो ओबेसिटी है, चाहे वो डायबिटीज है, चाहे वो कोलेस्ट्रॉल है, राइट। अगर आप आपने पुराने जमाने में सुना है ना कि बेटा सारी बीमारियां पेट से शुरू होके पेट पे ही खत्म होती हैं, राइट। तो पेट को ठीक करना, पेट मतलब गट health को ठीक करना, राइट। तो प्रोबायोटिक्स एंड प्रीबायोटिक्स ये स्टार है आपका, स्टार, ठीक है। तो ये मैंने आपको कॉम्बायोटिक्स दिया है विटामिन डी और प्रोबायोटिक्स और प्रीबायोटिक्स के लिए। अब अगर आप दही बहुत ज्यादा खाते हैं, अगर आप कांजी पीते हैं, फर्मेंटेड फूड खाते हैं, तो आप इसे अवॉइड कर सकते हैं। अदरवाइज आप अगर ऐड करना चाहें तो आप ये प्रोडक्ट ऐड कर सकते हैं। वो आपको पता है कि आपका स्टमक कैसा है, राइट। तो आपके लिए एक सपोर्टिंग प्रोडक्ट है कॉम्बायोटिक्स, जो कि आपको अपनी, अ, अपने विजन में रखना चाहिए, कि आपके दिमाग में होना चाहिए कि अगर वेट लॉस करना है तो मुझे ये प्रोडक्ट भी देखना चाहिए। एक से दो कैप्सूल विद फूड खाना खाने के साथ डाइजेशन को अच्छा करने में और आपके पेट को ठीक करने में आपकी मदद करेगा। अगला प्रोडक्ट मेरे पास है flax oil, right. Flax oil को लिखिए आप इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट, फ्लैक्स ऑयल को लिखिए इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट, ठीक है। थायराइड, पीसीओडी, लेडीज में हार्मोनल इंबैलेंस मैंने आपको पिछली मीटिंग में भी बता दिया था, राइट। तो वहां तो चलेगा ही चलेगा। दूसरा, वेट लॉस में भी आप थायराइड को लिखिए इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट, मतलब आपको देना ही है, राइट, ये आपको देना ही है, तो आप लिख लीजिए इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट। थायराइड फ्लैक्स ऑयल के अंदर क्या है, ओमेगा थ्री। ओमेगा थ्री सबसे ज्यादा, जैसे शगुन मैम ने मीटिंग स्टार्ट करते ही कहा कि बहुत सारी लेडीज आई हुई हैं, क्योंकि लेडीज के लिए वेट लॉस एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। Why? Because of your hormones. हमेशा याद रखिए आपकी बॉडी हार्मोन पे चल रही है। Hormone disturb, body disturb, hormone ठीक, बॉडी ठीक, सिंपल है। बॉडी का, बॉडी में कोई रॉकेट साइंस नहीं है, राइट। ये कोई ऐसा ज्ञान नहीं है जो आप नहीं ले सकते।
राइट। इंसुलिन ठीक, शुगर ठीक, मेलाटोनिन ठीक, स्लीप ठीक, तो बॉडी किस पे चल रही है? हार्मोन पे चल रही है, राइट। तो आपके हार्मोन्स को बैलेंस करने में आपकी मदद करेगा, एस्ट्रोजन लेवल्स को ठीक करेगा, हार्मोन्स को बैलेंस करेगा। साथ ही साथ फ्लैक्स ऑयल के अंदर एक प्रॉपर्टी होती है कि वो अंदर के फैट को तोड़ता है, राइट। आपकी बॉडी में जो फैट जमा है उसे तोड़ने में आपकी मदद करता है। इसीलिए आज से नहीं, सदियों से लोग फ्लैक्स सीड्स को, फ्लैक्स ऑयल को अपनी डाइट का हिस्सा रखते हैं ताकि वो अपनी वेट लॉस जर्नी को अचीव कर सके, राइट। तो लोग फ्लैक्स सीड्स खाते हैं, लोग फ्लैक्स ऑयल को यूज करते हैं। तो फ्लैक्स ऑयल आपकी डाइट का, आपकी वेट लॉस डाइट का इंपॉर्टेंट हिस्सा होना चाहिए। कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, बॉडी फैट को तोड़ने में आपकी मदद करता है। और वेट लॉस जब आप करते हैं तो आपकी स्किन और हेयर्स भी खराब होते हैं, तो उसे भी ठीक करने में आपकी मदद करता है। तो आप फ्लैक्स ऑयल को लिख लीजिए, इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट देना ही है वो, राइट। एक कैप्सूल दिन में तीन बार आफ्टर मील्स, खाना खाने के बाद। एक कैप्सूल दिन में तीन बार आफ्टर मील्स, खाना खाने के बाद, right, perfect. Now the next product is your Veslim range. अब वेस्लिम रेंज है, वेस्लिम रेंज तो चलेगी चलेगी। अब कई लोग कहते हैं कि मैम मुझे किडनी की प्रॉब्लम है, मैं प्रोटीन नहीं खा सकता। आप, आप वेस्लिम शेक छोड़ दीजिए, राइट। मैम मुझे वेस्लिम शेक जो है डाइजेस्ट नहीं होता, आप बंद कर दीजिए। लेकिन तीनों प्रोडक्ट, पहली, पहली क्वेरी मैम तीनों प्रोडक्ट साथ में लेने हैं या एक एक ले सकते हैं, राइट। तो देखिए बनाया कंपनी ने ऐसे है कि ये तीनों प्रोडक्ट एक साथ आपको ज्यादा अच्छे रिजल्ट्स देते हैं। अगर आप तीनों ले सकते हैं गुड इनफ, तीनों को लीजिए, ये तीनों इंपॉर्टेंट है। अगर आप नहीं ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम है, कोई प्रोडक्ट आपको सूट नहीं करता, आपका बजट इशू है, आपको किडनी की वजह से डॉक्टर ने प्रोटीन लेने से मना किया है, तो आप बाकी के दो प्रोडक्ट, तीन प्रोडक्ट को चूज कर सकते हैं, राइट। क्योंकि बॉडी आपकी है, चॉइस आपकी है, आप कॉम्बिनेशन को चॉइस कर सकते हैं। तो वेस्लिम रेंज, वेस्लिम कैप्सूल, वेट लॉस के अंदर दो चीजें हैं जो काम करती हैं। एक, कैलोरीज को कम कर दो, दूसरा मेटाबॉलिज्म को बढ़ा दो, तो आपका वेट लॉस होना शुरू हो जाता है। बस ये दो ही तो चीजें हैं। मेटाबॉलिज्म, खाना जो डाइजेस्ट हो रहा है उसे बढ़ा दो कि खाना अच्छे से डाइजेस्ट हो जाए जो खा रहे हो।
और जो खा रहे हो उसे थोड़ा सा कम कर दो ताकि आपका जो फालतू की कैलोरीज बॉडी में जा रही है वो ना जाए। That is all, that is done, weight loss is done, right. तो वेस्लिम कैप्सूल्स चार चीजों से मिलकर बना है, Opuntia vulgaris, Garcinia cambogia, Coleus forskohlii और पाइपरिन। ये क्या करता है, आपके मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है, आपकी कैलोरीज को अच्छे से बर्न होने में मदद करता है, आपकी एनर्जी को इंक्रीज करने में मदद करता है। तो वेस्लिम कैप्सूल्स जो है बेसिकली आपके मेटाबॉलिज्म को इंक्रीज कर रहा है, जो भी आप खा रहे हो ना उसे अच्छे से डाइजेस्ट करने में मदद कर रहा है। तो आपको कब लेना है इसे, खाने के 40 मिनट पहले, राइट। पहले मशीन को चला दो, मशीन को ऑन कर दो ताकि जब आप खाना खाओ तो आपके खाना डाइजेस्ट हो जाए। एक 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 कैप्सूल, एक ब्रेकफास्ट से पहले, एक लंच से पहले, एक डिनर से पहले, राइट। मैम मेरे को तो 25 किलो वजन कम करना है और मेरी सिस्टर की शादी है, मुझे जल्दी कम करना है, दो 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 कैप्सूल। भाई अगर जल्दी कम करना है तो और मेटाबॉलिज्म बढ़ा दो, राइट। अगर रिजल्ट तेज चाहिए तो काम थोड़ा तेज करो, और क्या कर सकते हैं हम, राइट। तो दो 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 कैप्सूल, समझ में आ गया आपको, राइट। अगर नॉर्मल है आप टाइम दे सकते हैं, एक एक एक। मैडम मैंने तो तीन महीने खा लिया, मुझे रिजल्ट नहीं मिला, डोज को बढ़ा दो, दो दो दो। हो सकता है मेटाबॉलिज्म बहुत वीक हो, ना चल रहा हो, राइट। दो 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 कर दो। मैम मुझे कोई ऐसा खास प्रॉब्लम है नहीं, मेरा तो चार पांच किलो वजन बढ़ा हुआ है, मैं थोड़ा सा उसे कंट्रोल करना चाहती हूँ और ज्यादा मुझे कुछ नहीं चाहिए। एम्प्टी स्टमक सुबह सुबह दो कैप्सूल खा लो, राइट। सुबह उठ के बस थोड़ा सा आपको चार्ज अप चाहिए, बॉडी को बोल, बोलने के लिए चाहिए चल भाई खड़ी हो जा, अपना काम करते हैं, ठीक है, बस दैट्स ऑल। मैम मैं मेरे को वजन बढ़ाना भी नहीं है, मेरे को वजन घटाना भी नहीं है, मेरा वजन ठीक है, आइडियल बॉडी वेट है, राइट। अब मान लो पप्पू सर है, वो कह रहे हैं कि मैम मेरा वजन तो ठीक है, I am तो हेल्दी, मुझे ना वजन घटाना है, मुझे ना वजन बढ़ाना है, मुझे इस चक्कर में ही नहीं पड़ना आपके, ठीक है, तो मैं क्या करूं, पर मेरे को वेस्लिम कैप्सूल अच्छे लगते हैं, मेरे को लेना है, सही है वैसे ना, फील्ड में जाता हूँ थोड़ा बहुत, कभी कभी उल्टा सीधा खा भी लेता हूँ, तो चलो ले लेता हूँ। तो दो कैप्सूल्स एम्प्टी स्टमक, सुबह उठ के खाली पेट, बॉडी के मेटाबॉलिज्म को एक बार आपने किक स्टार्ट कर दिया, उससे ना आपका वेट गेन होगा ना आपका वेट लॉस होगा, राइट। तो बेसिकली मेटाबॉलिज्म के ऊपर काम करना है, कैसे करना है वो आप डिसाइड कर लो, ठीक है।
एक से दो capsules empty stomach. Empty stomach का मतलब यहाँ पे क्या है, या तो एम्प्टी स्टमक सुबह सुबह या तो खाना खाने से पहले, राइट। एम्प्टी स्टमक मतलब खाने के 40 मिनट पहले। दो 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 एक एक एक, एम्प्टी स्टमक एक या दो, वो आपके वेट पे डिपेंड करता है और आपको कैसे मैनेज करना है आप कर लो, ठीक है। या मान लो कि शगुन मैम कह रही हैं कि मैम वैसे तो मैं वेस्लिम शेक नहीं लेती, वेस्लिम कैप्सूल नहीं लेती, मुझे नहीं चाहिए, राइट, लेकिन मुझे लग रहा है कि अभी ना मेरे घर पे शादी है तो मैं ना आठ दस दिन बड़ा खाना पीना बड़ा मस्त चलता है हमारे घर पे ना, तो मैं तो भाई खाऊँगी पीऊंगी। आप उस टाइम पर वेस्लिम कैप्सूल्स खा लीजिए, राइट। अगर आपको अभी आ, जाना है शॉपिंग करने के लिए शादी की और आप पुरानी दिल्ली जाकर चाट खाएंगे ही खाएंगे, छोले भटूरे खाएंगे ही खाएंगे, तो उस टाइम पर एटलीस्ट खाने से दो घंटे पहले, एक सॉरी चालीस मिनट पहले वेस्लिम कैप्सूल खा लीजिए, ताकि मेटाबॉलिज्म बढ़ जाए और जो खा रहे हो कम से कम वो डाइजेस्ट तो हो, राइट। तो देखो ये क्या है ना, ये ये सिर्फ आपकी आपका सोचने का तरीका है कि आपको कैसे मैनेज करना है, राइट। तो मैम ने क्या किया, आठ दस दिन पहले से अपना वेस्लिम कैप्सूल शुरू कर दिए ताकि जो भी वो खा रही है शादी में उससे ज्यादा वेट गेन ना हो, आफ्टर इफेक्ट्स उनके ऊपर ना आए। तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, what ever suits you, आपकी बॉडी है, आपका डिसीजन है। Next is Veslim shake. Veslim shake क्या है, एक मील रिप्लेसमेंट है। तो बेसिकली वेस्लिम शेक बनाया है क्योंकि आजकल लोगों के पास टाइम नहीं है, लोग ऑफिस में रहते हैं। अब मेरे को कोई बोलेगा कि वैशाली मैम आप रात को सात बजे तक खाना खा लिया करो, तो मैं बोलूंगी कि मैम मैं तो सात बजे ऑफिस से निकलती हूँ, राइट, घर के लिए, तो मैं आठ साढ़े आठ बजे तो घर पहुंचूंगी। अब आप कैसी बेतुकी बात कर रहे हो मेरे साथ कि मैं साढ़े आठ घर पहुंच के फिर मैं खाना नहीं खाऊं, मेरे को भूख लगेगी। तो मैंने क्या किया, ये उनके लिए एक सिंपल सॉल्यूशन है कि आपको खाने का सारा न्यूट्रिशन मिल जाता है, राइट। इसमें प्रोटीन है दस ग्राम, इसमें बाईस तरीके के विटामिन्स और मिनरल्स हैं, इसमें एनर्जी है, तो आपको सारा न्यूट्रिशन मिल गया, बट इजी है ताकि आपकी जर्नी जो है वो आसान हो जाए, समझ रहे हो आप, राइट। अब क्योंकि मैं ट्रैवलिंग जॉब पे हूं, मैं बाहर का ही खाऊंगी या मेरे को मुश्किल होती है, मैं ऑफिस से आते वक्त, तो आप इस, ये तो बहुत आसान है ना, सात बजे साढ़े सात बजे ऑफिस में ही मैं शेकर लेके गई, मैंने उसमें एक स्कूप वेस्लिम शेक डाल के मैं लेके गई हूँ, मैंने या तो पानी डाला या तो fully toned double toned milk डाला, उसे मिक्स किया और पी लिया, तो मेरा डिनर हो गया, राइट। तो ये क्यों बनाया है, आपकी जर्नी को आसान करने के लिए बनाया, ठीक है।
ये आपकी कैलोरीज काउंट को कम करने में आपकी मदद करता है। एक तो आप लेट नाइट नहीं खाओगे, उस आपकी हैबिट को कंट्रोल करने में, क्योंकि देखो हर किसी के लिए सबको वेट लॉस करना है, बट सबके लिए वो जर्नी इतनी आसान नहीं हो सकती, ठीक है ना। कोई ऐसा भी है जो घर पे है, वो कह रहा है ठीक है मैं मैनेज कर लूंगा रात का खाना, ठीक है, लेकिन कोई कह रहा है, दस में से आठ लोग कह रहे हैं कि नहीं नहीं मैम मैं तो जॉब करती हूँ, मेरे लिए पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। अब मान लीजिए कोई कह रहा है कि मैं तो ट्रैवल करता हूँ, शगुन मैम है वो इतना ट्रैवल करती है, राइट। अब मैं उनको बोलूंगी कि मैम आप सात बजे के पहले डिनर कर लो, तो नाइन्टी परसेंट वो करना चाहेंगी पर वो नहीं कर पाएंगी, क्योंकि उनके उन, उनकी प्रायोरिटी वहां पे वेट लॉस नहीं है, उनकी प्रायोरिटी है अपने bussiness के ऊपर काम करना, अपने करियर के ऊपर काम करना, राइट। तो वो कहेंगे भाई मैं नहीं कर सकती। तो वहां पर ऐसे जो हमारे पास जो कैंडिडेट्स होते हैं, जो लोग हैं, उनको हम इजी वे आउट दे सके, वो वेस्लिम शेक आपको देने में मदद करता है, ठीक है। सात बजे साढ़े सात बजे मैक्सिमम इसको कंज्यूम कर लो, क्योंकि हाई इन प्रोटीन है, प्रोटीन को भी डाइजेस्ट करने में दो तीन घंटे लगेंगे, राइट। आ, दस ग्राम प्रोटीन है, मैडम इसको प्रोटीन पाउडर के साथ मिक्स कर ले, नहीं, राइट। इतना प्रोटीन आप डाइजेस्ट नहीं कर पाओगे कि आप प्रोटीन भी पी लो फिर वेस्लिम शेक भी पी लो, नहीं, सिर्फ वेस्लिम शेक रखो आपकी डाइट में अगर आप वेस्लिम शेक ले रहे हो तो, या सिर्फ प्रोटीन पाउडर रखो अगर आप प्रोटीन पाउडर ले रहे हो तो, राइट। दोनों को मिक्स करके लेने की कोई जरूरत नहीं है। मैम इसको फाइबर के साथ मिक्स कर ले, नहीं, राइट। प्रोटीन वैसे ही डाइजेस्ट करना मुश्किल है, बॉडी को तीन घंटे लगते हैं डाइजेस्ट होने में, अब इसको फाइबर के साथ मिला के और इसको कॉम्प्लिकेट करने की जरूरत नहीं है, राइट। तो आप इसको किसी के साथ मिक्स मत करो, सिर्फ पानी या दूध के साथ, टोन्ड मिल्क के साथ मिक्स करके आप इसको पी लो। मैम किसी को किडनी प्रॉब्लम है तो मैं क्या कर सकता हूं? अगर किसी का किडनी प्रॉब्लम है तो आप उनको मत दीजिए। अगर आपको लग रहा है कि किसी का किडनी प्रॉब्लम है और उनका डायलिसिस चल रहा है, उनका यूरिक एसिड बढ़ा हुआ है, उनका किडनी क्रेटिनिन बढ़ा हुआ है, तो आप उनको प्रोडक्ट मत दो, वेस्लिम शेक मत दो, क्योंकि जहां पे डॉक्टर ने बोला हाई प्रोटीन नहीं देना वहां पर ये नहीं देना। मैम क्या थायराइड पेशेंट ले सकते हैं? यस। क्या पीसीओडी पेशेंट ले सकते हैं? यस। क्या डायबिटिक पेशेंट ले सकते हैं? यस। क्या कोलेस्ट्रॉल वाले ले सकते हैं? यस। क्या किसी मेडिकेशन के साथ ले सकते हैं? यस। राइट, डन, परफेक्ट। देखा मैं कितनी तेज हो चुकी हूँ, अब मुझे सब पता है कि कौन कौन सी क्वेरी आप पूछोगे चैट बॉक्स में बाद में, राइट। सो ये सारी चीजों के अंदर आप ले सकते हो। एक मील रिप्लेस करने के लिए बोला है, आ, मील इसलिए रिप्लेस करनी है क्योंकि रात, देखो हमारा ना, जब हम इसको डिजाइन करते हैं तो हमारा, हम भी कुछ सोचते हैं। अब हम भारतीय हैं, हमारे सेंटिमेंट्स हैं कि हम रात का डिनर इकट्ठे बैठ के करेंगे, राइट। फिर रात का डिनर चार लोग इकट्ठे करेंगे तो उसमें बटर चिकन भी खाएंगे, थोड़ी ड्रिंक्स भी लेंगे, थोड़ा सा रात का मील हैवी करेंगे। अरे यार रात का खाना तो एक ही तो खाना इकट्ठे बैठ के खाते हैं, उसको तो लेविश खाएं, जो लेविश नहीं खाना वो लेविश खाएंगे।
तो हमने क्या कोशिश की है ना कि उस रात के खाने को रिप्लेस कर। अब मेरे पास एक फोन आया और मैंने उन, उन्होंने मुझसे बोला कि मैम मैं आपका वेस्लिम शेक ले रहा हूँ और मेरा वेट जो है वो चार पांच किलो गेन हो गया है बढ़ने की बजाय। तो मैंने उनसे बोला कि ठीक है सर, आप मेरे को बताइए कि आप कैसे लेते हैं। तो उन्होंने बोला कि मैम मैं जो है इसे रात को मील रिप्लेस करके लेता हूँ। मैंने कहा ठीक है बढ़िया, तो मील तो रिप्लेस ही करना है। तो मैंने उनका तीन दिन का डाइट चार्ट मांगा, वही जो मैंने अभी आपको बताया ना। अब मैंने उनसे पूछा और क्या खाते हो, कुछ नहीं खाता, बहुत अच्छी डाइट फॉलो करता हूँ। मैंने उनका तीन दिन का डाइट चार्ट मांगा। तो मैंने ऑब्जर्व किया कि वो फील्ड की जॉब पे है। अब जब वो फील्ड में रहते हैं तो वो दोपहर में लंच में छोले भटूरे, समोसे, पकौड़े, ब्रेड पकौड़ा, ये वो सब, वो जो भी उनको खाना है वो खाते, ठीक है, क्योंकि अब मजबूरी है उनकी। अब क्योंकि वो दिन में इतना हेवी खाते हैं हर रोज, तो रात को आके वो हमेशा खिचड़ी खाते हैं, ठीक है। अब ये तो आपको भी समझ में आ गया कि उनका वजन खिचड़ी से तो बढ़ नहीं रहा था, तो रात की मील उन्होंने रिप्लेस कर दी, ठीक है, और सुबह की मील उनकी वैसी की वैसी है जिससे वेट बढ़ रहा था। तो यहाँ पर आप चूज कीजिए ना आपको कौन सी मील रिप्लेस करनी है, कौन सी मील रिप्लेस करनी है, लंच रिप्लेस करना पड़ेगा ना, राइट। अगर आप लंच में उन्हें छोले भटूरे रोज खाने देंगे और रात को वो वेस्लिम शेक पियेंगे तो वेट रिड्यूस कैसे कर पाएंगे, ये समझाना पड़ेगा आपको उनको, राइट। तो थोड़ा सा आप इन चीजों की तरफ ध्यान देना शुरू कीजिए ताकि आपको अच्छे रिजल्ट्स मिले। तो वेस्लिम शेक क्या है, आपको फुल रखेगा, आपको एनर्जी देगा, आपको प्रोटीन देगा और विटामिन और मिनरल्स देगा। एक स्कूप लेना है, सिर्फ एक ही स्कूप लेना है, या तो ठंडे पानी या तो ठंडे दूध के अंदर आप ले सकते हैं। अब कोई कह रहा है कि मैम दो मील रिप्लेस कर लूं, कर लो, आप ब्रेकफास्ट भी रिप्लेस कर सकते हो, आप डिनर भी रिप्लेस कर सकते हो, दोनों करना चाहते हो कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपको लगता है कि दोनों मील्स बहुत हैवी खा रहे हो, राइट, अगर आप ब्रेकफास्ट जो है हेल्दी कर रहे हो, आप एग्स खा रहे हो, आप पोहा खा रहे हो, आप इडली खा रहे हो, तो आप मत करो, मेरा एडवाइस यही है, राइट। आप एक ही मील रिप्लेस करो, डिनर। अगर आपको कभी लग रहा है, मान लीजिए कि आ, मेरे को लग रहा है कि मेरे घर में आज शादी है और आ, मेरा दोनों तीनों मील हैवी होने वाला है, तो आप कर लो, राइट, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ऐसी चीजों के अंदर आपको सिर्फ दो चीजें याद रखनी है, weight loss is increasing metabolism, decreasing calorie count, that's all, right. Veslim tea, Veslim tea basically आ, देखो अब ऐसा तो नहीं है बॉडी हर टाइम एनर्जी में नहीं रह सकती, बॉडी हर बॉडी का मेटाबॉलिज्म हर वक्त बढ़ा हुआ नहीं रह सकता। अब आपने कैप्सूल खाकर बॉडी का मेटाबॉलिज्म बढ़ा लिया, उसके बाद आपने खाना खा लिया, खाना डाइजेस्ट भी हो गया, लेकिन अब ऐसा भी नहीं है ना सिर्फ आप लंच कर रहे हो, बीच बीच में मंचिंग भी तो करते हो, कभी कुछ खाया, कभी एक बिस्किट खाया, कभी चाय पिया, कभी कॉफी पी, कभी ये किया, तो उस टाइम पर आपकी बॉडी के अंदर भी मेटाबॉलिज्म बढ़ा हुआ रहना चाहिए, राइट। तो वहां पर आपका काम करता है वेस्लिम टी, ताकि पूरा दिन मेटाबॉलिज्म पे काम किया जा सके, राइट। मैडम कितनी बार पीनी है? आप दो बार, तीन बार, चार बार, आप जितना आपका मन करे आप उतनी बार पी सकते हैं, तीन चार बार आप आराम से पी सकते हैं। Green tea, green coffee, garcinia cambogia है ताकि आपकी एनर्जी को इंक्रीज करने में मदद हो। तो ये मेटाबॉलिज्म पे काम करती है। कौन सा मेटाबॉलिज्म? जो टाइम टू टाइम धीरे होता रहता है। जैसे ब्रेकफास्ट तो कर लिया लेकिन ग्यारह बजे बारह बजे मेटाबॉलिज्म डाउन होने लग गया, भाई हर टाइम थोड़ी ना मशीन चलती रहेगी, वो डाउन होने लगा। ग्यारह बजे आपने वेस्लिम टी पी ली, राइट। फिर आपने एक घंटे के बाद आपने कैप्सूल खा लिया, मेटाबॉलिज्म फिर बढ़ गया। फिर खाना खा लिया तो मेटाबॉलिज्म बढ़ के डाइजेस्ट होने में लग गया। फिर तीन बजे चार बजे फिर मेटाबॉलिज्म जब कम होने लगा, फिर आपने वेस्लिम टी पी ली, राइट। तो आपने हमेशा मेटाबॉलिज्म को अपने टोस पे रखना है ताकि वो हमेशा इंक्रीज रहे। तो आप ये कितनी भी पी सकते हो, ये बहुत इजी प्रोडक्ट है, बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। मेरे हिसाब से आपको कब पीना चाहिए, मैं आपको एक सजेशन दे सकती हूँ सिर्फ। खाना खाने के 40 मिनट एक घंटे के बाद हल्का जो उबलता उबलता पानी होता है ना, बिल्कुल गरम गरम पानी, वो लेकर आराम से शांति से बैठो और उसमें वेस्लिम टी डालो और फिर आप उसको पी पीजिए। तो आपने क्या किया, खाने के 40 मिनट पहले मेटाबॉलिज्म को बढ़ाया, खाना खाया, खाने को डाइजेस्ट किया, और जो बच गया था एक घंटे बाद फिर मेटाबॉलिज्म को बढ़ा के उसे डाइजेस्ट करने के ऊपर काम किया। क्योंकि वेट लॉस, वेट गेन में प्रॉब्लम सिर्फ मेटाबॉलिज्म ही है, है ना। मेटाबॉलिज्म बढ़ा हुआ है। कई लोगों को कहते सुना है, अरे अरे तो कुछ भी खा ले इसका वजन बढ़ता ही नहीं है, राइट। उनका मेटाबॉलिज्म हाई है तो वो कुछ भी खाएं वो उनका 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 बॉडी एनर्जी में कन्वर्ट करता है। तो आप ये कर सकते हैं। अदरवाइज जैसे आपको सूट करे, जो भी आप लेना चाहें बिल्कुल आप इसको कैसे भी आप ले सकते हैं। मैडम रात को सोने के पहले पी के सो सकता हूँ? बिल्कुल पी के सो सकते हैं, वेरी गुड। रात में मेटाबॉलिज्म हाई रहेगा तो आप, आपका अच्छा, आपको अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। रात को आप ग्रीन टी पी के सो सकते हैं, वेस्लिम टी पी के सो सकते हैं, very good for your weight loss, right.
ये सारी चीजें आपको अच्छे रिजल्ट्स देती है। तो पांच ग्राम छोटी सी चम्मच, जो भी आपका टेस्ट बड को सूट करे। गर्म पानी में पियोगे तो ज्यादा बेटर है, ठंडे पानी में भी वेट लॉस करेगा बट उतना रिजल्ट आपको नहीं देगा, राइट। नेक्स्ट प्रोडक्ट है स्टीविया, इसको तो ऐड करना शुरू करना ही है, राइट। तो देखिए चीनी इज अ एक्स्ट्रा कैलोरीज, और जितने भी लोग हैं ना जो वेट लॉस करना चाहते हैं, जो आप लोग और आप सबको पता है, राइट, लेट्स नॉट प्रिटेंड कि हमें नहीं पता है, आप सबको पता है कि आप चीनी खाते हो, ठीक है, और आप सबको पता है कि आप कहाँ कहाँ पे एक्स्ट्रा खाते हो, सबको पता है, राइट। और जो आप uh, पूरा दिन में जो चाय पीते हो उसमें चार पांच चम्मच चीनी जाती है, ठीक। भगवान की, भगवान के लिए वो कोल्ड ड्रिंक मत पीना जो आपको एक ही बार में बीस पच्चीस चम्मच चीनी दे देती है, होपफुली आप लोग नहीं पीते हो, राइट। उसके बाद वो एक केक का पीस खा लिया तो फिर चीनी चली गई, मतलब इतना चीनी है ना हमारे आसपास कि वो चीनी को अवॉइड करना बहुत मुश्किल है, पहली चीज। दूसरी चीज, मुझे पता है आपका सवाल क्या आने वाला है, मैडम गुड़ खा लूं, मैडम हनी खा लूं, मैडम ये खा लूं। देखिए गुड़ और honey is a good source of sugar, मतलब अच्छा है आपकी बॉडी के लिए, अच्छा है। इसका मतलब ये नहीं है कि आपने गुड़ ही गुड़ खाना शुरू कर दिया, गुड़ का हलवा बना बना के रोज खाना शुरू कर दिया, नो, उसमें भी उतनी ही कैलोरीज है जितनी चीनी में है। हाँ, उसमें आयरन मिल जाएगा, थोड़ा फाइबर मिल जाएगा, थोड़ा न्यूट्रिशन मिल जाएगा, बट इसका मतलब ये नहीं अरे यार हमारे घर में तो ना बिल्कुल चीनी यूज नहीं होती, मैं तो गुड़ गाजर का हलवा भी गुड़ में बना के खाती हूँ, राइट। अच्छा, पूरे पूरी सर्दियां खाया है मैंने बिल्कुल गुड़ में बनाया गाजर का हलवा, right, very good very good, right. तो अगर आप ऐसा कर रहे हो तो आप रॉन्ग ट्रैक पे हो, अवॉइड it. अगर आप हनी को ये सोच के खाए जा रहे हो, खा, क्योंकि आजकल मैंने देखा है जितने भी मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज चल रही है ना, वहां पे अभी क्या चल रहा है, जो ये आप बहुत लोग हैं आजकल इंस्टा पे या इधर उधर या पता नहीं कहाँ कहाँ पे, वो अभी आपको दिखा रहे हैं कि आप किसी भी चीज में खूब गुड़ डाल के खा सकते हो, खूब हनी डाल, अब वो लोग हर चीज में गुड़ और हनी डाल डाल के खा रहे हैं। That is a good source of sugar, but it does not mean that you will fill your body with that, right? The best source of sugar you should be having is stevia, right? Stevia क्या है, आपको एक्स्ट्रा कैलोरीज नहीं देता, और बहुत ही, मेरे को तो बहुत ही पसंद है ये प्रोडक्ट। मैं आपको सच बता रही हूँ, मेरा एमएससी जो मैंने किया था, एमएससी न्यूट्रिशन एंड डाइटेटिक्स, उसमें मेरा रिसर्च का टॉपिक था ये natural and artificial sweeteners, right. तो स्टीविया पे मैंने रिसर्च किया है बेसिकली, और बहुत ही बहुत ही पावरफुल प्रोडक्ट है ये, क्योंकि आपकी कैलोरीज को नहीं बढ़ाता है, आपको कोई एक्स्ट्रा कैलोरीज नहीं मिलती हैं। यस, इसका एक आफ्टर टेस्ट है, इससे कोई मना नहीं कर सकता, लेकिन जब आप इसे खाना शुरू करते हैं धीरे धीरे, जब आप इसको ऐड करना शुरू करते हैं तो धीरे धीरे आपके टेस्ट बड्स उसके लिए डेवलप हो जाते हैं, राइट। तो आप डायबिटीज से बचते हो, आप एक्स्ट्रा कैलोरीज से बचते हो। तो आप, जैसे मैंने क्या शुरू किया था, मैं दिन में दो बार अगर चाय पीती हूँ तो मैंने एक चाय में स्टीविया डालना शुरू किया था, और आप यकीन मानिए मुझे अब चीनी अच्छी नहीं लगती है, right. I can not eat चीनी। एंड मेरे घर में वो एक किलो चीनी का डब्बा मेरे ख्याल से वो दो साल ढाई साल से पड़ा ही हुआ है, वो यूज ही नहीं हुआ है, right. Because either I I use stevia, either I use some गुड़ वगैरह जहां पे रिक्वायर्ड है, राइट। तो stevia is the best option और इज द ओनली ऑप्शन, आपको चले जाना चाहिए उसके ऊपर। तो आप अपने जो स्टीविया का डिब्बी है उसको अपने साथ रखिए ताकि आप एक्स्ट्रा कैलोरीज के अंदर ना जाए, राइट। तो आप इसको ले सकते हैं। ये तो जहां पर आपको चीनी यूज करनी है वहां पर आप स्टीविया यूज कर सकते हैं। And the last product is your Toxclean, right. Toxclean को भी आप इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट में लिखिए, because Toxclean आपकी बॉडी में से टॉक्सिन्स को निकालता है। जब भी आप वेट लॉस की बात करेंगे ना तो त्रिफला का नाम सबसे पहले आएगा आयुर्वेद में, राइट। आप जब स्टमक uh, क्लीन करने की बात करते हैं, वेट लॉस की बात करते हैं, पाइल्स की बात करते हैं, कॉन्स्टिपेशन की बात करते हैं, तो त्रिफला का नाम सबसे पहले आता है। तो त्रिफला आपकी बॉडी के पहले तो वात, पित्त और कफ को बैलेंस करता है, आपकी बॉडी को बैलेंस करता है, और दूसरा आपकी कोलोन को साफ करता है, जो कि वेट लॉस में सबसे इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट इज नीम, हल्दी, चिरैता, स्वर्ण पत्री और मिर्चा इसके अंदर है, तो आपकी बॉडी में से टॉक्सिन्स को निकालता है, गंदगी को निकालता है, कॉन्स्टिपेशन को खत्म करने में आपकी मदद करता है। तो बेसिकली चार पांच प्रोडक्ट हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, वेस्लिम रेंज, टॉक्सक्लीन, फ्लैक्स ऑयल। उसके बाद आप दो प्रोडक्ट और हैं, आपका कॉम्बायोटिक्स है और आपका सी बकथॉर्न है। आप देख सकते हैं कि आपको कैसे लेना है वो, राइट। और वेट लॉस जो है ना वो टोटली आपकी बॉडी टू बॉडी डिपेंड करता है। कोई जरूरी नहीं है कि जो शगुन मैम को सूट कर रहा है वो वो देवेंद्र कौर मैम को भी सूट करे, या वो इंद्रानी मैम को भी सूट करे, या वो टीना मैम को भी सूट करे। It does not, it is not required, right. तो हो सकता है शगुन मैम को वेस्लिम रेंज से रिजल्ट मिले हैं, टीना मैम को खाली टॉक्सक्लीन से ही दस किलो वेट रिड्यूस हो जाए, बिकॉज उनकी प्रॉब्लम ही कॉन्स्टिपेशन है। समझ रहे हो आप, उनका प्रॉब्लम मेटाबॉलिज्म है ही नहीं, उनका प्रॉब्लम कॉन्स्टिपेशन है। तो आपको प्रोडक्ट को ट्राई करके देखना चाहिए हमेशा। मैं आपको ये बताना चाह रही हूँ कि प्रोडक्ट को, हर प्रोडक्ट को आपको ट्राई करके देखना चाहिए कि आपकी बॉडी को कौन सा सूट कर रहा है और आपकी रिक्वायरमेंट क्या है, क्योंकि कई बार हमें खुद ही नहीं पता होता कि मेरी रिक्वायरमेंट क्या है, राइट। तो वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये प्रोडक्ट है, आ, आ, मेरी ख्याल से टॉक्सक्लीन आपको लेना चाहिए दो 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 कैप्सूल्स, मतलब two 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 six capsules a day, right. It is very important to consume six capsules a day Toxclean. और शुरुआत में जब आप वेट लॉस जर्नी पे जाना चाहते हैं तो बिल्कुल सिक्स कैप्सूल्स अ डे आपको इसके लेने चाहिए, वेरी इंपॉर्टेंट। बाद में आप इसको कम कर।